यूके की रिटेल चेन Marks & Spencer ने 30 हाई स्ट्रीट स्टोर्स को बंद करने का फैसला कर दिया है। अगले पाँच साल में कंपनी अपने 45 क्लोथ स्टोर्स भी बंद करेंगी और इसे फ़ूड हॉल में बदलेगी। कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव स्टीव रो ने कहा कि अपनी, कि कंपनी के मुनाफे में भारी गिरावट की वजह से फैसला लिया गया। Marks & Spencer के मुनाफे में अट्ठासी परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। कंपनी ने 10 देशों में तिरपन और स्टोर्स को भी बंद करने का फैसला किया है। कंपनी के इस फैसले से करीब 2100 लोगों की नौकरियों पर भी खतरा मंडराने लगा है। ये भी बताएँ कि ब्रेग्जिट के बाद यूके में बड़ी कंपनियों के रिटेल स्टोर्स लगातार बंद हो रहे हैं।